Hello everyone, welcome to OOkul, India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने इस full course on environment by Shankar IAS academy को हम लोग जो है आगे कंटिन्यू करते हैं। chapter 23 जो है that is climate change organisations को लेकर, उसको हमने पिछले पार्ट में स्टार्ट किया है, पिछले लेक्चर में स्टार्ट किया है। आज हम पार्ट टू के साथ इसमें आगे बढ़ेंगे। पिछले पार्ट में हमने ये जाना कि यूएनएफ ट्रिपल सी क्या है, United Nation Framework Convention on Climate Change, उसके बारे में जाना और स्पेसिफिकली हमने बात करी क्योटो प्रोटोकॉल, यानी कि जो सीओपी तीसरी हुई थी 1995 में, उसके बाद जो क्योटो प्रोटोकॉल आया उसको लेकर हमने बात करी, उसके क्या-क्या टारगेट्स हैं उसकी बात करी और किस तरीके से उन टारगेट्स को इंप्लीमेंट करने के लिए कुछ मार्केट मैकेनिज्म्स है, जॉइंट इंप्लीमेंटेशन है, आपका क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म है, एमिशन ट्रेडिंग है, उन सब के बारे में हम लोगों ने पिछले लेक्चर में बात करी है। ठीक है, तो आज हम इसी कड़ी में आगे बढ़ेंगे और, और कुछ Climate Change Organisations के बारे में या फिर जो इसी की यूएनएफ ट्रिपल सी की जो सीओपीज हुई हैं उनके बारे में बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक बार फिर से एज यूजुअल रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि जो लोग इस कोर्स को, इस वीडियो सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये पसंद आ रही है, वो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कलीग्स के साथ, ताकि हमारे इन कोर्सेज का जो फ़ायदा है वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे फ़ायदा उठा सके। बाकी जो लोग चैनल पे नए हैं, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मैं उन लोगों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारी तरफ से जब भी कोई नया वीडियो पोस्ट होता है तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों से मिस बिल्कुल भी ना हो। ठीक है, और इस पूरी की पूरी वीडियो सीरीज का जो फुल कोर्स है वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस पर जाके आप लोग इस कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। उस कोर्स को एनरोल करने के या उस कोर्स में शामिल होने के फायदे ये हैं कि आपको सारे के सारे वीडियोस एड फ्री, बिना किसी एडवर्टाइजमेंट के मिल जाएंगे। साथ ही साथ चैप्टर वाइज नोट्स मिल जाएंगे और चैप्टर वाइज क्विजेस भी वहां पर आप लोगों के लिए अपडेट किए जाएंगे, सो that कि आप लोग इस पूरे के पूरे सब्जेक्ट की जो तैयारी है वो हमारे प्लेटफॉर्म के साथ कर सकें। ठीक है, तो उसके लिए आपको करना क्या है, फिर से मैं एक बार बता दूं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, उसके थ्रू जाके आप वहां से एनरोल कर सकते हैं। तो चलिए फिलहाल हम लोग इस chapter 23 को जो है Climate Change Organisations को लेकर पार्ट सेकंड में आगे बढ़ाते हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे आज Bali Meet को लेकर। ठीक है, Bali Meet जो है, मीटिंग हुई थी 190 कंट्रीज की that are a party to the UN Treaty on Climate Change held in December 2007। इसके ऑब्जेक्टिव क्या थे? The treaty's aim was to push the world towards taking action that reduces the greenhouse gases in the atmosphere which cause climate change. ठीक है, यानी कि सारी की सारी बात जो होगी ठीक है ना। एक, एक मैं आपको ब्रॉड बात बता दूं, एक ब्रॉड चीज ये है कि सारे के सारे जो सीओपीज होंगी, जितनी भी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज होंगी या जितने भी इस तरीके की मीटिंग्स होंगी या कॉन्फ्रेंसेज होंगी, उनका मेन मकसद जो रहेगा या फिर आप कह सकते हैं जो मेन एम या मेन टारगेट रहेगा वो यही रहेगा कि ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन को हमें क्या करना है, कम करना है। क्योंकि हमें पता है कि ग्रीन हाउस गैसेस जो है they are the major cause of any sort of global warming, या आप कह सकते हैं टेम्परेचर का राइज, या आप कह सकते हैं in a broader sense climate change. ठीक है, तो यहां पर वही बात की जा रही है कि हमें वर्ल्ड को पुश करना है, ठीक है, टुवर्ड्स टेकिंग एक्शन, यानी कि ऐसे एक्शन लेने हैं जिससे ग्रीन हाउस गैसेस क्या हो एटमॉस्फेयर में कम हो और इन ग्रीन हाउस गैसेस की वजह से जो क्लाइमेट चेंज है वो भी रुक सके। ठीक है, बाली ये डिस्कस करेगा कि 2012 के बाद क्या होगा, क्योंकि मैंने आपको बताया कि 2007 से लेकर 2012 तक का जो क्योटो प्रोटोकॉल था उसका ही जो पहला फेज था वो था, है ना। तो 2012 तक तो लोगों को पता था, यानी जो कंट्रीज वगैरह थी बाइंडिंग, उनके ऊपर टारगेट्स क्या थे उनको पता था। अब लेकिन 2012 के बाद क्या होगा ये डिस्कस किया गया बाली में, ठीक है, कि what are countries expected to do after the first phase of Kyoto ends in 2012। अब as per developed countries after 2012 even the developing countries like India and China which are increasing their emissions as they grow economically also undertake some kind of emission cut. This meant a complete overhaul in the existing UN treaty. यानी कि अभी तक तो हमें पता है कि क्योटो प्रोटोकॉल में क्या था कि सिर्फ और सिर्फ जो डेवलप्ड कंट्रीज थी उनके ऊपर बाइंडिंग टारगेट्स दिए गए थे। अब यहां पर क्या है कि डेवलप्ड कंट्रीज तो है ही है, उनके साथ ऐसी डेवलपिंग कंट्रीज जैसे कि इंडिया है, चाइना है, जो इकोनॉमिकली ग्रो कर रहे हैं। अब इकोनॉमिकली ग्रो कर रहे हैं तो उनका ऑब्वियस सी बात है कि इंडस्ट्रियलाइजेशन वगैरह बढ़ रहा होगा, उसके तहत जो है एमिशंस वगैरह बढ़ रहे होंगे, तो उनको भी कम करने की बात यहां पर की जा रही है। ठीक है, in Bali the nations have decided upon a new set of principles that will help the countries decide a post 2012 deal. ठीक है, तो बालीज में क्या, बाली में क्या हुआ कि नेशंस ने यह डिसाइड करा कि एक नए प्रिंसिपल बनाए जाएंगे, नए सिद्धांत बनाए जाएंगे और जो कंट्रीज को डिसाइड करेंगे कि 2012 के बाद उन्हें क्या करना है। ठीक है, तो इसके बाद बाली का एक रोड मैप था। इसमें क्या है देखिए, the participating nations adopted the Bali roadmap as a two-year process to finalizing the binding agreement in twenty, 2009 in Copenhagen. ठीक है, कोपेनहेगन में जो एक अगली समिट होगी 2009 में, वहां पर क्या-क्या इस तरीके के जो मतलब पूरा का पूरा, अ, एग्रीमेंट बनेगा उसको लेकर बाली का एक रोड मैप जो है वो 2 साल तक चला। ठीक है, और बाली के रोड मैप में क्या-क्या था, एक तो Bali Action Plan है, ठीक है, then we have the ad hoc working group for further commitments for Annexure 1 parties under the Kyoto Protocol negotiations and their 2009 deadline. Adaptation Fund, एक तरीके का फंड है, इसके बारे में भी हम लोग आगे जाके इसी चैप्टर में बात करेंगे, वो लॉन्च हुआ था। टेक्नोलॉजी ट्रांसफर को लेकर डिसीजंस लिए गए थे और Reducing emissions from deforestation. Deforestation अगर हम लोग करते हैं तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि अगर हम पेड़ वगैरह काट रहे हैं तो हम कार्बन सिंक को क्या कर रहे हैं, डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, उसकी वजह से क्या हो रहा है, हमारा ज्यादा नुकसान हो रहा है, तो उसको भी हम लोग कैसे जो है रोक सकते हैं, वो भी यहां पर बात की गई थी। ठीक है, तो सबसे पहले अगर हम बात करें हैं Bali Action Plan को लेकर, ये देखिए क्या है। The conference of parties decided to launch a comprehensive process to enable the implementation of the convention through long term cooperative action up to and beyond 2012 by addressing. कैसे करेंगे? पहला है a shared vision for long term cooperative action. ठीक है, एक लॉन्ग टर्म कोऑपरेटिव एक्शन का शेयर्ड विजन रहेगा, including a long term global goal for emission reductions. ठीक है, यानी कि हम लोग लॉन्ग टर्म की बात करेंगे। हमने क्योटो प्रोटोकॉल में सिर्फ 2012 तक की या 5 साल की बात की थी, अब हम बात करेंगे एक लॉन्ग टर्म की और ग्लोबल स्तर पर बात करेंगे। ठीक है, एनहेंस्ड नेशनल और international action on mitigation of climate change. ठीक है, क्लाइमेट चेंज से कैसे निपटना है, कैसे मिटिगेट करना है, उसको लेकर जो नेशनल और इंटरनेशनल एक्शन है उनको इनहेंस किया जाएगा। ठीक है, एडेप्टेशन के ऊपर जो एक्शन है उसको भी इनहेंस किया जाएगा। Enhanced action on technology development and transfer to support action on mitigation and adaptation. Mitigation और एडेप्टेशन को सपोर्ट करने के लिए टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट और टेक्नोलॉजी का जो ट्रांसफर है उसको लेकर भी जो एक्शंस किए जा रहे हैं उनको भी क्या किया जाएगा, इनहेंस किया जाएगा, बढ़ाया जाएगा। ठीक है, फाइनेंशियल रिसोर्सेज के जो प्रोविजन है उसको लेकर भी एक्शन इनहेंस किए जाएंगे and investment to support action on mitigation and adaptation and technology cooperation. तो ये सारी की सारी बात लगभग लगभग एक तरीके से आप समझेंगे, आपको लग रहा होगा कि हर लाइन में एक ही चीज लिखी गई है, है ना, तो ये ऐसा ही लिखा गया है, लेकिन चीजें आप समझ सकते हैं कि जो मेजर पॉइंट्स है कि टेक्नोलॉजी ट्रांसफर को बढ़ावा देने की बात की जा रही है, ठीक है, एडेप्टेशन को लेकर एनहेंस्ड एक्शन की बात की जा रही है, मिटिगेशन को लेकर एनहेंस्ड एक्शन की बात की जा रही है, यही सारी बातें जो है they are the part of the Bali action plan. ठीक है, इसके बाद हम सीधे आ जाएंगे COP 15 में। ठीक है, COP 15 जो कोपेनहेगन में हुई है, कोपेनहेगन इज इन डेनमार्क। ठीक है, COP 15 Copenhagen जो है एक लीगली बाइंडिंग एग्रीमेंट है, could not be arrived on COP 15 Copenhagen mainly due to discord between the developing and developed countries. यानी कि हुआ क्या कि जब COP 15 हुई, यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 15 हुई कोपेनहेगन डेनमार्क में, तो कोई भी लीगली बाइंडिंग एग्रीमेंट जो है उस तक नहीं पहुंचा जा सका। क्यों? क्योंकि जो डेवलपिंग और डेवलप्ड कंट्रीज थी उनके बीच में एक कोई समझौता नहीं बना। तो the summit concluded with the COP taking the note of Copenhagen accord. ठीक है, एक कोपेनहेगन अकॉर्ड आया था यहां पर, वो क्या था, एक पांच नेशन का अकॉर्ड था। पांच नेशन कौन थे, जिसमें से चार तो बेसिक कंट्रीज है और एक था यूनाइटेड स्टेट्स। ठीक है, बेसिक में आप लोगों को पता होगा, this is B stands for Brazil, I stands for India, C stands for China और ए एस जो है that is south Africa. ठीक है, ध्यान रखिएगा ये ए एस जो है उल्टा है, that is south Africa. ये बेसिक कंट्रीज है। और यूएस क्या है, US is a United States, ये तो आप समझते हैं। ठीक है, कोपेनहेगन अकॉर्ड जो है वो एक नॉन बाइंडिंग एग्रीमेंट है, इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा। ठीक, तो accord states that deep international emission cuts are needed to hold the increase in global temperature to under 2 degree Celsius. अभी ये जो 2 डिग्री सेल्सियस की वैल्यू है इसको आप ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे जाके जब हम पेरिस एग्रीमेंट की बात करेंगे, है ना, जो पेरिस एग्रीमेंट हुआ है जिसको जो अभी भी न्यूज वगैरह में बना रहता है, क्योंकि अमेरिका ने पहले इससे क्या किया था, अपने को विड्रॉ कर लिया था, बाद में फिर जब अभी यूएस के नए प्रेसिडेंट जो बाइडन आए हैं तो उन्होंने कहा है कि नहीं, we are the part of Paris agreement. तो इसलिए पेरिस एग्रीमेंट में भी ये जो 2 डिग्री सेल्सियस की बात है वो आगे जाके भी कही जाएगी। तो यहाँ पर ये जो अकॉर्ड था कोपेनहेगन अकॉर्ड, इसने क्या बोला कि हमें एमिशन कट्स तो करने पड़ेंगे, ठीक है, और इंटरनेशनल लेवल पर एमिशन कट्स करने पड़ेंगे ताकि हम ग्लोबल टेम्परेचर को क्या है 2 डिग्री सेल्सियस के अंतर्गत रोक सके, यानी कि जो उसका राइज है उसको 2 डिग्री से कम रख सके, ठीक है। अंडर द अकॉर्ड जो developed countries agree to set targets for reduction in their green house gas emissions by 2020। जो डेवलप्ड कंट्रीज थी, जो विकसित देश थे, वो इस बात को लेकर सहमत हो गए कि हाँ, जो उनका ग्रीन हाउस गैस के एमिशन हो रहा है उसके रिडक्शन को लेकर जो भी टारगेट्स हैं वो हम सेट कर सकते हैं कि 2020 तक हमें इतना रिडक्शन करना है। और डेवलपिंग कंट्रीज किस बात को लेकर एग्री हुए, to pursue nationally appropriate mitigation strategies to slow the growth of their emissions but are not committed to reducing their carbon output. तो उन्होंने बेसिकली जो डेवलप्ड कंट्रीज थी उन्होंने तो रिडक्शन के अपने टारगेट सेट करे, लेकिन जो डेवलपिंग कंट्रीज थी उन्होंने क्या बोला कि हम इस तरीके के जो नेशनल लेवल पर हमारे कुछ मिटिगेशन स्ट्रेटेजीज होंगी हम उनको परस्यू करेंगे, हम उनको फॉलो करेंगे ताकि जो हमारा एमिशन है उसको हम कम कर सके, यानी कि जो हमारा एमिशन बढ़ रहा है, ठीक है, एमिशन कम करने की बात नहीं है, यहां पर लिखा है कि ग्रोथ ऑफ the emission को स्लो करना है, यानी कि जो हमारा एमिशन बहुत तेजी से बढ़ रहा है हम उस इंक्रीज को कम करेंगे, लेकिन हम रिड्यूस करने की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है, जो कार्बन आउटपुट है उसको रिड्यूस नहीं करेंगे, लेकिन उसका जो एमिशन की ग्रोथ हो रही है, ठीक है, जैसे मान लीजिए पहले 1 से 2, 2 से 4 होता, तो अब हम 1 से 1.5 फिर 2.5 ऐसे करेंगे, यानी कि जो हमारा मतलब एक मैं आपको समझा रहा हूं कि स्लो ग्रोथ का मतलब क्या है, ठीक है, ग्रोथ तो हो रही है, 1 से 2, 2 से 4 जा रहे हैं तो भी ग्रोथ है, 1 से 1.5, 2.5 जा रहे हैं तब भी ग्रोथ है, लेकिन यहां पर ग्रोथ तेज है और यहां पर ग्रोथ क्या है, स्लो है। तो इन्होंने बोला कि हम ग्रोथ को कम करेंगे लेकिन हम क्या है कार्बन आउटपुट को रिड्यूस नहीं कर सकते क्योंकि डेवलपिंग कंट्रीज हैं। अगर हम अपना एमिशन कट करने के लिए अपना इंडस्ट्रियलाइज्ड, इंडस्ट्रियलाइजेशन को कम करेंगे तो फिर हमारे देश में तो क्या है कि कभी भी हमारा डेवलपमेंट हो ही नहीं पाएगा, है ना। तो ये चीजें इन्होंने बोली। उसके बाद इस अकॉर्ड में एक नीड जो थी, एक जरूरत, उसको भी रिकॉग्नाइज किया गया कि कुछ मैकेनिज्म जो है वो एस्टेब्लिश किए जाने चाहिए, इंक्लूडिंग REDD plus, ठीक है, इसको रेड प्लस भी बोला जाता है, इसके बारे में भी आगे जाके हम बात करेंगे।
To enable the mobilization of financial resources from developed countries to help achieve this. ठीक है कि डेवलप्ड कंट्रीज से जो है हम फाइनेंशियल रिसोर्सेज को मोबिलाइज करें ताकि इस तरीके के जो एमिशन रिडक्शन है उसको अचीव किया जा सके। और जो डेवलपिंग कंट्रीज है specially these with low emitting economies should be provided incentives to continue to develop on a low emission pathway. और जो ऐसे डेवलपिंग कंट्रीज हैं जिनकी इकोनॉमीज लो एमिटिंग है, यानी कि जो डेवलपिंग तो है, यानी कि वो डेवलप कर रहे हैं लेकिन उनकी जो इकोनॉमीज है वहां पर एमिशन ज्यादा नहीं होता है, तो उनको इंसेंटिव देने की बात की है कि ठीक है आप लोग डेवलप कर रहे हैं लेकिन जिस स्तर पर आप कर रहे हैं उतने पे ही करते रहिए, अगर आप ज्यादा करेंगे तो वो अच्छी बात नहीं है, अगर आप इसी लो लेवल पर एमिशन करते रहते हैं तो आपको इंसेंटिव्स दिए जाएंगे। ठीक है, and agrees that developed countries would raise fund of thirty billion dollar from 2010 to 2012 of new and additional resources. और ये भी इन्होंने इसमें एग्रीमेंट हुआ कि जो डेवलप्ड कंट्रीज है वो 30 बिलियन डॉलर का फंड जो है 2010 से 2012 के बीच में क्या करेंगे, इकट्ठा करेंगे। ठीक है, agrees a goal for the world to raise 100 billion dollar per year by 2020। और ये भी एक गोल सेट करा कि जो पूरा का पूरा देश, वर्ल्ड है, विश्व है, वो मिलके 100 बिलियन डॉलर पर ईयर का जो फंड है वो रेज करेगा 2020 तक। New multilateral funding for adaptation will be delivered with a governance structure. और एक मल्टीलेटरल फंडिंग जो है एडेप्टेशन के लिए वो डिलीवर की जाएगी गवर्नेंस स्ट्रक्चर के साथ। ठीक है, तो this was all about your COP 15 that is at the Copenhagen and Copenhagen accord. ठीक, इसके बाद जो अगली सीओपी होती है, COP 16 होती है कानकुन में। Cancun is a place in Mexico. ठीक है, मैक्सिको में ये जगह है कानकुन। तो Cancun agreements including include decisions under both the convention and Kyoto protocol negotiating tracks. ठीक है, तो उस दोनों का जो नेगोशिएटिंग ट्रैक्स है उसके आधार पर इसमें डिसीजंस लिए जाते हैं। As per the Cancun agreements, all parties to the convention, including the developed and developing countries, have agreed to report their voluntary mitigation goals for implementation. तो इसमें बेसिकली क्या हुआ, कानकुन एग्रीमेंट में या कानकुन की जो COP 16 हुई थी उसमें डेवलपिंग और डेवलप्ड कंट्रीज, यानी कि जितने भी कन्वेंशन टू दी पार्टीज, जो कन्वेंशन की पार्टीज थी जिसे हमने बात करी आज की डेट में जो 195 है, उन्होंने ये एग्री करा कि हमारा जो वॉलंटरी मिटिगेशन गोल है इंप्लीमेंटेशन के लिए हम उसको रिपोर्ट करेंगे, यानी कि उसकी रिपोर्ट हम सौंपेंगे। ठीक है, and these will be subject to measurement and verification और international consultation as appropriate in accordance with agreed international guidelines. और इस तरीके की जो रिपोर्ट्स को सबमिट किया जाएगा उसका मेजरमेंट, वेरिफिकेशन वगैरह होगा या फिर इंटरनेशनल लेवल पर उसका कंसल्टेशन भी किया जाएगा और किस तरीके से होगा, जो एग्रीड इंटरनेशनल गाइडलाइंस है उसके आधार पर होगा, ठीक है। Cancun Agreements के बारे में थोड़ा सा बात कर लें तो जो इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्री टारगेट्स हैं are officially recognised under the multilateral process and these countries are to develop low carbon development plans and strategies and assess how best to meet them, including through market mechanisms and to report their inventories annually. तो जो इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्री यानी कि आप समझ सकते हैं क्योटो प्रोटोकॉल के अंतर्गत जो अनेक्सर वन कंट्रीज थी या आप कह सकते हैं जो डेवलप्ड कंट्रीज थी, उनके जो टारगेट्स हैं उनको ऑफिशियली रिकॉग्नाइज किया गया और उसको ये बोला गया कि इन कंट्रीज को क्या करना है, low carbon development plan develop करना है, ठीक है, यानी कि जिससे एमिशन वगैरह क्या हो, कम हो, और इस तरीके की स्ट्रेटेजीज वगैरह बनानी है और उनको एसेस भी करना है कि हम इस तरीके के डेवलपमेंट प्लान्स को कैसे मीट कर सकते हैं, ठीक है, चाहे हम उसको मार्केट मैकेनिज्म्स की तरह करें, के थ्रू करें या कैसे भी करें, लेकिन हमें मीट कैसे करना है। और साथ ही साथ जो उनकी इन्वेंट्रीज वगैरह है यानी कि कितना एमिशन वगैरह वो कर रहे हैं उसकी रिपोर्ट भी वो एनुअली देंगे, ये बात हुई है। और दूसरी बात, जो डेवलपिंग कंट्रीज थी उन्होंने क्या बोला कि developing countries actions to reduce emissions are officially recognised under the multilateral process, a registry to be set up to record and match developing countries mitigation actions to finance and technology support from industrialized countries, and developing countries are to publish progress reports every 2 years. तो यहां पर इंपॉर्टेंट बात जो आपको ध्यान में रखने वाली है कि डेवलपिंग कंट्रीज के लिए भी था, डेवलपिंग और डेवलप्ड कंट्रीज के लिए भी था, लेकिन डेवलप्ड कंट्रीज को जो अपनी रिपोर्ट है वो हर साल देनी है और डेवलपिंग कंट्रीज को जो अपनी रिपोर्ट है वो हर 2 साल में देनी है, ठीक है। 30 बिलियन डॉलर के फंड की यहां पर बात की गई है in fast start finance from industrialised countries to support climate action in the developing world up to 2012 and the intention to raise 100 billion dollar in long term fund by 2020 are included in the decision. इसकी बात मैंने आपको ऊपर बता दी है। In the field of climate finance, a process to design a green climate fund under the conference of the parties with a board with equal representation from developed and developing countries is established. एक Green Climate Fund जो है उसको एस्टैब्लिश किया गया जिसके बोर्ड में इक्वल रिप्रेजेंटेशन होगा, डेवलपिंग कंट्रीज से भी और डेवलप्ड कंट्रीज से भी इक्वल रिप्रेजेंटेशन होगा, उसको यहां पर एस्टैब्लिश किया गया है। एक नया कानकुन एडेप्टेशन फ्रेमवर्क जो है उसको एस्टैब्लिश किया गया, क्यों? To allow better planning and implementation of the adaptation projects in developing countries through increased financial and technical support. यानी कि जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनको फाइनेंशियल और टेक्निकल सपोर्ट जो है वो ज्यादा प्रोवाइड किया जाएगा, उसको लेकर एक एडेप्टेशन फ्रेमवर्क बनाया गया है, including a clear process for continuing work on loss and damage. और उसकी वजह से जो भी मतलब डेवलपिंग कंट्रीज को नुकसान हो रहा है, जो भी डैमेज हो रहा है, उसको लेकर भी यहां पर बात की जाएगी। इसको लेकर एक कानकुन एडेप्टेशन फ्रेमवर्क जो है वो एस्टैब्लिश किया गया, ठीक है। इसके बाद governments agree to boost action to curb emissions from deforestation and forest degradation in developing countries with technological and financial support. और जो गवर्नमेंट्स हैं उन्होंने ये भी एग्री करा कि हमारा जो एमिशंस है, ठीक है, कि डिफॉरेस्टेशन या फॉरेस्ट डिग्रेडेशन की वजह से जो एमिशन बढ़ रहा है उसको भी कर्व करने की बात की जा रही है, कहां पर, डेवलपिंग कंट्रीज में। और इसी को लेकर हम लोग आगे जाके देखेंगे कि जो रेड और रेड प्लस है, ठीक है ना, R E D D and R E D D plus जो है that is related to this only, ठीक है ना, reducing emission due to deforestation and forest degradation, वो यही चीज है, ठीक है। Parties have established a technology mechanism with a technology executive committee and climate technology center and network to increase technology cooperation to support action on adaptation and mitigation. Technology mechanism को जो एस्टैब्लिश किया गया, इसमें एक टेक्नोलॉजी एग्जीक्यूटिव कमेटी और climate technology centre and network जो है, जो कि एडेप्टेशन और मिटिगेशन के एक्शन को सपोर्ट करेंगे, उसके लिए टेक्नोलॉजी कोऑपरेशन को बढ़ाएंगे, उसके लिए इस तरीके के Technology Mechanism जो है वो एस्टैब्लिश किए गए, ठीक। इसके बाद अगर हम COP 16 जो है इसके मैकेनिज्म्स की अगर बात करते हैं तो वो क्या है, three mechanisms that are outcome of COP 16 are, कौन कौन से हैं? सबसे पहला तो Technology Mechanism है जो मैंने आपको ऊपर बताया, यहां पर लिखा हुआ है। फिर एक Green Climate Fund बना था और एक Adaptation Fund भी बना था, ठीक। तो एक एक करके इनके बारे में देखते हैं। सबसे पहला है Technology Mechanism. और technology mechanism under the guidance of and accountable to the conference of parties, ठीक है, यानी कि जो कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज है उन्हीं की गाइडेंस में बनेगा और उन्हीं को भी अकाउंटेबल भी रहेगा। इसको sixteenth session of the COP, यानी कि सिक्सटींथ सेशन यानी कि यही COP 16 जो है कानकुन में 2010 में स्टैब्लिश किया गया। और यह Technology Mechanism क्या करेगा? The technology mechanism is expected to facilitate the implementation of enhanced action on technology development and transfer in order to support action on mitigation and adaptation to climate change. इसके लिए इसको बनाया गया था, ठीक है। इसके बाद है Green Climate Fund. COP 16 में पार्टीज ने एस्टेब्लिश किया एक green climate fund as an operating entity of the financial mechanism of the convention under article 11। और जो जीसीएफ यानी कि Green Climate Fund है ये क्या करेगा? That will support the projects, programs, policies and other activities in developing country parties. The fund will be governed by the GCF board, ठीक है। वर्ल्ड बैंक को जो है that was उसको इनवाइट किया गया था सीओपी के द्वारा to serve as the interim trustee of the GCF subject to a review 3 years after operationalization of the fund. तो जीसीएफ को इंटरिम ट्रस्टी के तौर पर किसने जो है वो काम किया? वर्ल्ड बैंक ने, ठीक है। The COP also decided that an independent secretariat will support the operations of the fund. COP ने यह भी डिसाइड किया, यह भी तय किया कि एक इंडिपेंडेंट सेक्रेटेरिएट होगा जो इस फंड के ऑपरेशन को सपोर्ट करेगा। And the COP also decided that the GCF was to be designed by the transitional committee. Transitional committee होगी, उसके द्वारा इसको डिजाइन किया जाएगा। इसके बाद जो तीसरा है that is the adaptation fund. Adaptation fund जो है उसको एस्टेब्लिश किया गया to finance concrete adaptation projects and programs in developing country parties to the Kyoto Protocol that are particularly vulnerable to the adverse effect of the climate change. यानी कि ऐसे जो डेवलपिंग कंट्री की पार्टीज हैं जो कि क्लाइमेट चेंज के एडवर्स इफेक्ट से ज्यादा वल्नरेबल है, उनको फाइनेंस करने की, वहां पर जो भी इस तरीके के एडेप्टेशन प्रोजेक्ट्स या प्रोग्राम्स हैं उनको फाइनेंस करने के लिए बनाया गया था Adaptation Fund. Adaptation Fund जो है that is finance from the share of proceeds on the clean development mechanism project activities and other sources of funding. ठीक है, हमने पीछे बात करी थी जो हमारा क्योटो प्रोटोकॉल के अंतर्गत सीडीएम था, वहां के जो नेट प्रोसीड्स वगैरह होते थे, वहां से मतलब जितना भी पैसा वगैरह आता था उसका शेयर से इस Adaptation Fund को फाइनेंस किया जाता था। ठीक है, the share of proceeds amounts to 2% of certified emission reduction issued by a CDM project activity. और सीडीएम प्रोजेक्ट एक्टिविटी के अंतर्गत जो सीईआर इशू होते थे, है ना, सर्टिफाइड एमिशन रिडक्शन के जो सर्टिफिकेट्स इशू होते थे, उसका 2% क्या था, प्रोसीड बेसिकली ये इसमें जाता था Adaptation Fund में। ठीक है, Adaptation Fund जो है उसको सुपरवाइज और मैनेज किया जाता था बाय Adaptation Fund का एक बोर्ड था उसके तहत। इसमें बेसिकली 16 मेंबर्स हुआ करते थे एंड 16 ऑल्टरनेट्स होते थे, और इनकी एटलीस्ट जो मीटिंग है वो ट्वाइस अ ईयर, यानी कि एक साल में दो बार इनकी मीटिंग हुआ करती थी। ठीक है, और पार्टी से जब इन्विटेशन मिलता था तो जो ग्लोबल Environment फैसिलिटी है वो इसको सेक्रेटेरिएट सर्विसेज एएफबी यानी कि Adaptation Fund का जो बोर्ड है उसको सेक्रेटेरिएट सर्विसेज प्रोवाइड किया करता था। और वर्ल्ड बैंक जो था उसने भी सर्व किया है, उसने Adaptation Fund के ट्रस्टी की तरह भी सर्व किया है, लेकिन दोनों के दोनों यानी कि ये जो ग्लोबल Environment फैसिलिटी का सेक्रेटेरिएट सर्विसेज प्रोवाइड करना है या फिर जो वर्ल्ड बैंक का एज अ ट्रस्टी प्रोवाइड करना है, वो दोनों के दोनों इंटरिम बेसिस पर ही था। ठीक है, तो आज इस लेक्चर को हम इतना ही रखते हैं। इसमें आगे की जो COP 17 से आगे को जो डरबन समिट वगैरह हुई है उससे आगे की जो बातें हैं इस चैप्टर में वो हम अगले पार्ट में, अगले लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, चलिए, तो कंटेंट रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप हमारा टेलीग्राम का जो ग्रुप है that is OOkul GS UPSC discussion forum, इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप इसको टेलीग्राम में सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। पूरे के पूरी वीडियो सीरीज का फुल कोर्स हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप क्लिक करके कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। कोर्स को एक्सेस करने में या परचेस करने में कोई भी टेक्निकल क्वेरी अगर आ रही है तो आप आइदर हमसे व्हाट्सएप के थ्रू इस नंबर पर या फिर हमारी OOkul हेल्प डेस्क की जो ईमेल आईडी है that is support at the rate OOkul dot C O, उस पर भी हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बाकी अपनी कोई भी बात शेयर करने के लिए, हमसे कुछ भी पूछने के लिए या बताने के लिए, अपने फीडबैक्स वगैरह देने के लिए आप हमें सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक, लिंक्डइन, ट्विटर और इंस्टाग्राम वगैरह पे। ये सारे के सारे लिंक्स भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो मिलेंगे अगले लेक्चर में, इस चैप्टर को आगे कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye.